आपके यहाँ अगर तापमान 45 डिग्री रह रहा होगा और एप्पल लगाना मतलब सेब लगाना चाह रहे हैं और वो कैसे लगा सकते हैं, कौन सा वेराइटी का चुनाव करें जो 45 डिग्री 46 डिग्री तापमान तक आप कहीं भी लगा सकते हैं। मतलब गर्म जलवायु वाला सेब ठंड में तो कोई बात रहता नहीं है, लेकिन हिंदी भाषी क्षेत्रों में तो गर्म जलवायु वाला सेब लगाया जाता है। और वो कौन सा वेराइटी कैसा होता है और कहाँ से प्लांट मिलेगा, सारा चीज़ के बारे में बताएंगे। मैं दो प्लांट लगा रहा हूँ। ऐसे तो मैं इससे पहले वीडियो बनाया था जो कि आपको मौसमी पे बनाया था और ये आपको उसके बाद किन्नू पे बनाया था, तो दोनों एक ही जगह मैं लगाया हूँ, वहीं से प्लांट मंगवाया था। वैसे ही एप्पल का प्लांट अभी खूब मिल रहा है क्योंकि अभी दिसंबर और फरवरी तक आपको जनवरी फरवरी तक मिलता है प्लांट। उसके बाद सभी जगह बंद हो जाते हैं कुरियर सुविधा, क्योंकि अभी डोरमेंसी पीरियड में चले जाते हैं। और इस समय बादाम भी मिलते हैं जो कि बादाम होता है, और ये सब डोरमेंसी पीरियड में चले जाते हैं ठंड के मौसम में। और इसे 200 घंटा मतलब चिलिंग our की ज़रूरत होती है, जो कि सभी जगह मतलब 5-6 डिग्री होना चाहिए। ये सभी जगह पाया जाता है, इसी से ये प्लांट आराम से चल जाता है। और ये देख सकते हैं अपना, ये दोनों का साइन है। और ये ग्राफ्टेड प्लांट है, ग्राफ्टेड इन the sense बहुत सुंदर ये है, मतलब ये सीड वाला ग्राफ्टेड है। कुछ आता है टिश्यू कल्चर ग्राफ्टेड। देखिए इसमें लीफ नोड निकला हुआ है, यही नोड से इसका सारा वीडियो अंत तक देखते रहिएगा, इसका पूरा बता देंगे। ये देखिए खुरच के देखे हैं तो ये ठीक है, मतलब हरा है अंदर से, लेकिन अभी ये सूखा इसलिए लग रहा है जो फरवरी में जाके जब इसे खूब अच्छा तरह से रिसोर्स हो जाएगा, रिस्टोर होगा, तो फरवरी में ये फूल स्टार्ट कर देगा देना। और अभी तो मैं लगा रहा हूँ क्योंकि ये सीड वाला है, सीड मतलब इसमें सीड से लगाया हुआ प्लांट है। और एक रूट स्टॉक वाला प्लांट आता है, वो थोड़ा महंगा मिलता है, वो 350-400 रुपये के हिसाब से मिलता है। और ये आपको कहीं भी 200 के हिसाब से मिल जाएगा, या 100 से लेके 200 के हिसाब से आपको जैसा मिले। जो भी वेराइटी अच्छा, 3 वेराइटी अभी मार्केट में खूब अच्छा है, हरमन 99, अन्ना और डोरसेट गोल्डन। मेरे पास अन्ना और डोरसेट गोल्डन है। हरमन 99 हरमन शर्मा द्वारा हिमाचल प्रदेश के एक किसान थे, वो विकसित किए हुए हैं, तो उनका हरमन 99 है। और ये दोनों इजराइल का है। यहाँ पायलट प्रोजेक्ट मतलब यहाँ लगाया गया है, वहाँ 1965 से वहाँ खेती होता है यही सेब का, क्योंकि वहाँ गर्म जलवायु रहता है और भारत में भी वैसा ही रहता है। तो आप इसे लगा सकते हैं। इसे मैं अगर गमला में मतलब गमला में लगाना चाहते हैं तो आप 25 इंच वाला गमला लीजिए, मतलब एक डब्बा वाला गमला, जैसे कोई डालडा का डब्बा हो गया या कोई आपको कैरेट जिसमें मैं बैर लगाया था वैसा कैरेट होना चाहिए। कैरेट में भी आराम से लग जाएगा। और लेकिन अन्ना और डोरसेट गोल्डन दोनों वैरायटी आपको लेना होगा और दो प्लांट लेना होगा। अगर आप मतलब एक अन्ना लेना चाहते हैं। हरमन 99 में वैसा नहीं होता है, वो खुद से पॉलिनेट हो जाता है, तो उसमें उतना दिक्कत नहीं होता है। और ये दोनों तो अपना ये होता है हरमन 99। अगर तीनों वेराइटी अलग अलग ले रहा है तीनों वेराइटी, तो बहुत अच्छा पॉलिनेट हो जाता है, जो कि बहुत अच्छा है। इस पर लिखा हुआ है यह अन्ना है और एक डोरसेट गोल्डन भी है, मतलब दोनों दो वेराइटी मेरे पास है। जब ये बड़ा होगा तो और भी वीडियो बनाएंगे, इसलिए मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करें। और इसे धूप की आवश्यकता होती है, मतलब जितना देर धूप हो उतना देर धूप की आवश्यकता होती है। लेकिन आप गमला में लगाइएगा तो वैसा थोड़ा छायादार स्थान पे रख दीजिएगा, जहाँ मतलब उतना ज़्यादा ना हो, ज़्यादा गर्म ना हो, क्योंकि 45 डिग्री से ज़्यादा तापमान में ये लोग नहीं उतना सह पाते हैं। लेकिन ये जून जुलाई में जब ये फल देना स्टार्ट करेगा, उस समय कोई मार्केट में फल नहीं आता है, तो इसका मांग बहुत अच्छा रहता है और खाने में भी सुंदर लगता है। अगर ये प्लांट लगा लीजिएगा, इसका जहाँ तक कटिंग लगा हुआ है, मतलब टी कटिंग, वहाँ से वो नीचे ही मट्टी भरना होगा और थोड़ा भी पानी ये बर्दाश्त नहीं करता है, सूख जाता है। ये तो अदर प्लांट में भी होता है। ऐसे तो 5 वेराइटी ऐसा का नाम बताया है नींबू का, उस पर भी वीडियो बनाया है, वो भी आप देख सकते हैं। और ये बहुत अच्छा है। और इसमें मैं वर्मी कंपोस्ट और मिट्टी मिला के और जो भी खाद होता है वो सब खाद दीजिए, और कुछ नहीं होता है। और ये सब आराम से चल जाता है। मतलब साधारण आप फर्टिलाइज़र बना के और मिक्स वाला फर्टिलाइज़र जो आता है वो जैविक वाला और एक फर्टिलाइज़र वाला, वो दोनों मतलब जैविक दे सकते हैं, क्योंकि खाने वाला फल है। तो आराम से ये अगले साल से आराम से खूब अच्छा फल देगा। इस साल थोड़ा देगा, 2 4 5 देगा, लेकिन अगले साल ये 80-90 फल दे देगा। क्योंकि मैं इसीलिए ज़मीन पे लगा रहा हूँ जो ये खूब फल दे, खूब फले। अगर आप मतलब खेत में लगाएंगे, मतलब गमला में लगाइएगा तो उतना ज़्यादा तो नहीं फलेगा, लेकिन 50-60 फल आराम से दे देगा। 2-3 साल का प्लांट हो और 2 साल का भी प्लांट मिलता है। ये मैं मंगवाया था, मतलब हरिमन शर्मा से भी मंगवा सकते हैं, लेकिन वो लोग 1-2 प्लांट नहीं बेचते हैं। आप पश्चिम बंगाल में भी कुछ फार्मर है, कुछ राजस्थान में है, वहाँ से मंगवा लीजिए। मैं नाम नहीं इसलिए बताया हूँ।